जय हिंद दोस्तों। तो आज जो है NCERT का सॉल्यूशन दे रहे हैं आपको, यानी NCERT में जितने भी Subjective question दिए हुए हैं लास्ट में चैप्टर के, यानी कि Population and Organism वाले चैप्टर में जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं सारा का सॉल्यूशन देंगे और ये बताएंगे कि बोर्ड के लिए कौन सा क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वो आने की संभावनाएं हैं। जो बता देंगे वही आ जाएगा, ठीक है। तो चाहे वो किसी बोर्ड से आप हो, सीबीएसई बोर्ड से हो, आईसीएसई बोर्ड से हो, Bihar Board से हो या किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, आपके लिए ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। इसीलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सबसे पहला क्वेश्चन कि डायपॉज और हाइबरनेशन में क्या डिफरेंस है। तो देखो, हाइबरनेशन जो होता है विंटर स्लीपिंग होता है, मतलब विंटर में क्या होता है वो स्केप कर जाता है। यानी इसका दो पॉइंट लिखा गया है, क्या है कि hibernation is a state of reduce activity in some organism to escape cold winter condition. मतलब जो विंटर को सर, विंटर में सर्वाइव नहीं कर सकता, यानी कि उसके अकॉर्डिंग एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट नहीं है तो वो उसमें वो सर्वाइव नहीं कर सकता, इसलिए वो क्या करता है, छुप जाता है। और उसी तरह जो समर में सर्वाइव नहीं कर सकता है उसको समर स्लीपिंग बोलते हैं, जिसको एस्टिवेशन बोलेंगे। तो aestivation is the state of reduced activity in some organism to escape desiccation due to heat, यानी हीट से बचने के लिए। तो आखिर उसका एग्जाम्पल क्या है वो देख लेते हैं। जैसे बियर है, स्क्वायरल है, इन बियर जो है, स्क्वायरल जो है, ये पोलर रीजन में जहाँ बहुत ठंडी होने लगती है उस ठंडी से बचने के लिए क्या करता है, वो स्केप कर जाता है, बिल में छुप जाता है। और एस्टिवेशन में जैसे फिश हो गया, स्नेल हो गया, ये सारे एग्जाम्पल हैं। यानी कि समर में क्या करेगा, वो स्केप कर जाएगा, छुप जाएगा। और दिया हुआ है इंडोथर्मल एंड, यानी कि इंडोथर्म एंड एक्टोथर्म में क्या डिफरेंस है वो भी साथ में दिए हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नहीं था लेकिन हम दे दिए हैं ताकि आप याद कर लीजिए। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी जितने भी कोल्ड ब्लडेड एनिमल है उसको क्या बोलेंगे, in ectothermal. Ectotherm are cold blooded animal, their temperature vary within with their surrounding. यानी कि ये अपना टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर सकता है, सराउंडिंग के साथ इसका टेम्परेचर चेंज होते जाएगा। उसी तरह इंडोथर्म क्या होता है, endotherm are warm blooded animal, they maintain a constant body temperature. यानी कि जो कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर मेंटेन कर सकता है, मतलब क्या हुआ कि बाहर का टेम्परेचर जितना भी बढ़ जाए या उतना भी घट जाए उसका जितना भी टेम्परेचर रहेगा उतना ही रखेगा, वो मेंटेन रखेगा। जैसे मान लो ह्यूमन बीइंग है, वो सैंतीस डिग्री सैंतीस डिग्री टेम्परेचर उसका बॉडी टेम्परेचर होता है। मान लो बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया तो वो क्या करेगा, स्वेटिंग करेगा और टेम्परेचर को अपना मेंटेन रखेगा। या फिर बाहर का टेम्परेचर बहुत घट गया तो वो क्या करेगा, शिवरिंग करेगा, कांपेगा, ठीक है, और अपना टेम्परेचर को मेंटेन रखेगा। यानी जो अपना टेम अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रख सकता है वो इंडोथर्म बोलते हैं, और जो नहीं रख सकता है उसको इक्टोथर्म बोलते हैं। एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगला क्वेश्चन है, if a marine fish is place in a fresh water aquarium will will the fish able to survive, why और why not. मतलब मान लीजिए कि कोई समुद्र से हम मछली लेके आए और फ्रेश वाटर के एक्वेरियम में रख दिए, तो क्या वह सर्वाइव कर सकता है, और अगर नहीं सर्वाइव कर सकता है तो क्यों नहीं कर सकता है। तो यही इसका आंसर है। मतलब क्या हुआ कि जब जो मराइन वाटर में रहने वाले जितने भी फिश थे, मराइन वाटर जो होता है हाई कंसनट्रेटेड वाटर है, मतलब उसमें सॉल्ट का कंसंट्रेशन हाई होता है, ठीक है, और जो फ्रेश वाटर होता है वो लो कंसंट्रेशन वाला होता है। तो होगा क्या, तो होगा यही कि अगर हम मान लिए फ़िश को ला के छोड़ देंगे किसमें, फ्रेश वाटर में, तो फ्रेश वाटर में क्या हो जाएगा, कंसंट्रेशन, पानी का कंसंट्रेशन हाई है और फिश जो है पानी का लॉस लेस कंसंट्रेशन, मतलब पानी का लेस कंसंट्रेशन करने का मतलब ये है कि सॉल्ट का कंसंट्रेशन हाई है, इसका मतलब वो क्या है, हाइपोटोनिक हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है। और पानी क्या हो गया, फ्रेश वाटर क्या हो गया, फ्रेश वाटर का ये सॉरी फ्रेश वाटर हो गया हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, और उसका बॉडी क्या बन जाएगा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। तो वाटर का हमेशा ट्रांसफ़र कहाँ से होता है, हाइपोटोनिक से हाइपरटोनिक। तो इससे क्या हो जाएगा, जो फिश जो था वो फूल जाएगा, उसके अंदर पानी भरते जाएगा भरते जाएगा भरते जाएगा, फिर वो फिश ब्रस्ट होकर मर जाएगा। यही चीज़ लिखा हुआ है। The chance of survival of marine fish will reduce if place in a fresh water aquarium as their body are altered to higher salt concentration as provided by marine environment. If the fresh water environment fishes fail to regulate the body in uh, the water which enter the body through the process of osmosis due to the process due to the presence of hypotonic hypertonic solution environment outside the fresh fresh body, uh, fish's body, water enter enter their body which causes their body to swell leading to death of the marine fish. यानी कि फूल जाएगा फिर वो मेराइन फिश मर जाएगा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, देखते हैं अगला question. Most living organism can not survive at temperature above 45 degree Celsius, यानी कि 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से ज़्यादा अगर हुआ तो ज़्यादातर ऑर्गेनिज्म जो सर्वाइव नहीं कर सकता है।
How are some microbes able to live habitat with temperature exceed 100 degree Celsius. कहने का मतलब है कि अगर 45 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आता है तो ज़्यादातर ऑर्गेनिज्म जो है सर्वाइव नहीं कर पाता है। तो बोल रहा है 100 डिग्री सेल्सियस में भी कैसे कुछ ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर जाते हैं, यही चीज़ लिखा है। तो देखो क्या लिखा है, जैसे कि थर्मोफाइल्स और archaebacteria are ancient form of bacteria that present in a deep sea. कहाँ पे होगा? डीप सी में, बहुत समुद्र के अंदर। Hydrothermal vent and hot water spring, they are able to withstand, मतलब सर्वाइव करना at the high temperature, high temperature exceeding 100 degree Celsius as their body have adapted to this extreme environmental condition. Such entities comprise the, comprise the specialized thermo-resistant enzyme that perform the metabolic function which do not, which do not get destructed at this extreme temperature. मतलब क्या हुआ, इनमें जो एक एंजाइम होता है जिसका नाम है थर्मो रेसिस्टेंट एंजाइम, इसी के कारण क्या है कि उसके अंदर का मेटाबॉलिक एक्टिविटी को मेंटेन रखता है। उससे क्या होता है कि वो आ, उसका जो बॉडी, उसका जो बॉडी फंक्शन है डिस्ट्रक्ट नहीं हो रहा है। इसीलिए मतलब कारण एक ही चीज़ है ना, जो 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर रह सकता है उसमें क्या एंजाइम होता है, थर्मो रेसिस्टेंट एंजाइम होता है, उसी के प्रेजेंस में वो रहता है, बस सिंपल सी बात है। और दूसरा पॉइंट क्या रखना कि कहाँ पे 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे कहाँ कौन ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो जो सर्वाइव करता है, तो उसको उसका नाम है थर्मोफाइल्स और आर्की बैक्टीरिया। देखिए list of the attributes that population possess but not individual. तो जैसे कि नेटालिटी हो गया, बर्थ रेट हो गया, मोर्टालिटी हो गया, डेथ रेट हो गया, एज डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, सेक्स रेशियो हो गया, पॉपुलेशन डेंसिटी हो गया, ये क्या होता है ये आप देख लीजिएगा, ठीक है, और याद कर लीजिएगा इसको, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसका ये वाला क्वेश्चन है, if the population growing growing exponentially double in size in year three year, what is the intrinsic rate of increase. मतलब ये भी क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी जो सीबीएसई बोर्ड वाले हैं उसको देख लीजिएगा अच्छा से, हो सकता है पूछ दें। Next question, name important defence mechanism in plant against the herbivory. मतलब अगर मानते हैं कोई भी प्लांट है, ठीक है, वो अपने जो उसको खाता है, मतलब जो हर्बीवोर्स है जो प्लांट को खाता है, उससे कैसे बचाए वो, तो उसके लिए कुछ मैकेनिज्म फॉलो करता है, वो देख लीजिए, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। देखो, a state of feeding on plant is known as herbivory, यानी कि जितने भी प्लांट को खाने वाले हैं उसको क्या बोलते हैं, हर्बीवोरी बोलते हैं। Many plant have evolve mechanism both chemical and morphological To safeguard themselves against the act of herbivory, list below. मतलब बहुत सारे प्लांट है जो हर्बीवोर से बचने के लिए कुछ मैकेनिज्म फॉलो करते हैं, जैसे केमिकल मैकेनिज्म, मतलब केमिकल डिफेंस मैकेनिज्म। इसमें क्या होता है, जैसे कैफीन हो गया, नाइकोटिन हो गया, ओपियम हो गया, क्विनिन हो गया, are some chemical substance that are produce in plant in response their part of their defence mechanism. मतलब क्या हुआ, जैसे को कैफीन हो गया जो कॉफ़ी में पाया जाता है, निकोटीन हो गया, ओपियम हो गया, ये सब आप आजकल हम लोग जो है किस में यूज करते हैं, ड्रग्स के रूप में यूज किया जाता है। लेकिन वो जो प्लांट, प्लांट में जो आया था, ये जो अपने आप में मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है, इसका मतलब वो क्यों किया था, ताकि वो ग्रेजिंग एनिमल से बच सके, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है कि ऑल ऑफ द, यहाँ पे देख लीजिए, जैसे यहाँ पे all of the, all of the part of Calotropis weeds consist of lethal hydrocolloidal, ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या है, कैलोट्रोपिस वीड्स जो होता है उसमें क्या होता है, लेथल हाइड कार्डियक ग्लाइकोसाइड होता है। ये क्या करता है, demonstrate the fatal consume the herb, मतलब यह फैटल है, मतलब मार देता है एक तरह से, या फिर उसको इनकॉन्शियस कर देता है जो उसको खाता है। उसके बाद है मॉर्फोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज्म, जैसे ओपेंसिया है जिससे वो क्या करता है अपने आप में आ, कांटे बना लेता है, जैसे कैक्टस हो गया, ओपेंसिया होगा, ये इसका लीफ जो है थॉर्न में यानी कांटे में कन्वर्ट होता है। उससे क्या होगा कि उसके जितने भी हर्बीवोर्स है वो कांटे देखकर नहीं खाने आएंगे, उससे बचने का कोशिश करेंगे। जैसे है margins of leaf in some plant in spiny, यानी लीफ भी स्पाइन में कन्वर्ट होता है, कांटे में कन्वर्ट हो जाता है। हैविंग शार्प डिफेंस, मतलब कहने का क्या हुआ कि अपने मॉर्फोलॉजी में चेंजिंग कर देता है, या तो कांटे बन जाएंगे, या तो लीफ से कांटे बनेंगे, या फिर स्टेम से कांटे बनेंगे, ठीक है। उससे क्या होगा ताकि जितने भी हर्बीवोर्स उसको खा नहीं सकता है, ठीक है। इस यही बात है। आप जो गुलाब का फूल तोड़ने जाते हैं उसमें कांटे होते हैं, कांटे इसीलिए है जो उसको तोड़ ना सके आप, ठीक है। लेकिन आप मानने वाले कहाँ हैं, तो तोड़ेंगे ही। देखो, an orchid plant is growing on branch of mango tree, how do you describe this interaction between the orchid and mango tree. तो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये, पूछेगा मतलब नहीं के बराबर, तो फिर भी एक बार देख लो, देख लो क्या NCERT का क्वेश्चन है, कोई ठीक नहीं पूछ ही सकता है, लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम बता देंगे। एपीफाइट मतलब होता है उसके ऊपर, प्लांट के ऊपर। Air plant are entities growing on plant, an orchid growing on the branch of mango tree is an epiphyte. यानी कि एपीफाइट इसीलिए उसको बोले क्योंकि ऑर्किड जो होता है आ, प्लांट यानी मैंगो ट्री के आ, ब्रांच के ऊपर ग्रो करता है, छोटा छोटा होता है इस टाइप से। जैसे मान लिया मैंगो ट्री है जिसका ब्रांच है यहाँ पे इस तरह रहेगा, ये ये ऑर्किड है, ठीक है, सेम, ठीक है।
उसके बाद देखो, उसके बाद है क्या है कि hence the relationship between the mango tree and orchid is an example of commensalism, यानी क्योंकि ये कॉमनसालिज्म का एग्जाम्पल है, ये वाला याद रख, कॉमनसालिज्म याद रखेंगे। Where in one species receive benefit and other stay unaffected, मतलब क्या होता है कि ऑर्किड को बेनिफिट मिल रहा है और मैंगो को कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि वो छोटा, बहुत छोटा प्लांट होता है, तो उससे उसको क्या फ़र्क पड़ने वाला है। बात समझे, हाथी पे एक चूटी बढ़ जाए तो कुछ फ़र्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा, वही बात है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the ecological principle behind the biological method of managing the pest. ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा आप पढ़ के एक बार। यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन और बताया हाइबरनेशन एस्टिवेशन, दो बार है क्वेश्चन ये, तो हम दो बार बता दिए। अगला क्वेश्चन क्या है, राइट द शॉर्ट नोट, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूरा वी वी आई, ठीक है, ये पूरा बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा पूरा एकदम। जैसे क्या है, adaptation of desert plant and animal, तो adaptation of desert plant animal, तो सबसे पहले डेजर्ट प्लांट का दिया हुआ है ये वाला, ठीक है। उसके बाद क्या दिया हुआ है देखिए, एनिमल का दिया हुआ, ठीक है। तो दोनों अच्छा से पढ़ लीजिएगा। कंगारू रेट जैसे होता है, लेजार्ड हो गया, स्नैक हो गया, ये कैसे करता है ये आप पढ़ लीजिएगा एक बार। वीडियो लंबा हो जाएगा नहीं तो सारा पढ़ के सुनाएंगे। तो क्लास में कहीं ना कहीं आप तो पढ़े ही होंगे, पढ़े ही होंगे, हमने भी पढ़ाया है, बताया भी इसको शॉर्ट नोट में, बहुत इंपॉर्टेंट है। Adaptation of plant into water scarcity, यानी वाटर की कमी से कैसे प्लांट अडॉप्ट करता है, जैसे, ठीक है, जिसको सी फोर पाथवे बोलते हैं या केम प्लांट बोलते हैं, पर पढ़े होंगे, देख लीजिए। अगला है बिहेवियरल एडेप्टेशन इन एनिमल, ये भी शॉर्ट नोट पूरा याद रखना है आपको, ठीक है, सारा देख लेंगे, इस टाइप से हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अब लगा list the various abiotic environmental factor, ये क्वेश्चन बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं पूछेगा, ठीक है, एक बार फिर भी देख लेंगे आप। ये टेम्परेचर दिया हुआ है, वाटर दिया हुआ है, सॉइल दिया हुआ है, लाइट दिया हुआ है, ये सारा एक बार देख लीजिएगा, पूछेगा नहीं लेकिन बोर्ड में तो नहीं पूछेगा, फिर भी देख लीजिए एक बार, क्या भरोसा है। गिव द एग्जाम्पल, यानी endothermal animal, ectothermal animal, organism, benthic zone, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला, ये इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लीजिएगा थोड़ा सा। यहाँ पे देखो इंडोथर्मल में क्या दिया हुआ है, जैसे क्रो हो गया, स्पैरो हो गया, क्रैन्स हो गया, काउ हो गया, रैबिट्स हो गया, इट रैट हो गया। और इक्टोथर्मल में क्या हो गया, fish such as amphibian, shark, frog, snake, tortoise, lizard. और बेंथिक जोन में क्या आता है, decomposing bacteria is an organism of benthic zone. Benthic zone सबसे नीचे वाला जोन की बात कर रहा हूँ, वाटर का, ये वाला सबसे नीचे वाला पार्ट।
डिफाइन द पॉपुलेशन कम्युनिटी, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे है, यहाँ पे सारा वी वी आई मारो, ये वाला वी वी आई, ये सारा याद करना है कि कॉमनसालिज्म क्या होता है, पैरासाइटिज्म क्या होता है, कैमोफ्लेज क्या होता है, म्यूचुअलिज्म क्या होता है, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहला है क्या, mutual commensalism, interaction between two species where in one species benefit and other remain unaffected. मतलब एक को बेनिफिट होगा, एक को बेनिफिट होगा, और एक मिनट, एक मिनट, कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, कलर कौन सा डालें, कौन सा डालें, ये डालते हैं। एक को बेनिफिट दूसरे को कुछ नहीं, एक को बेनिफिट दूसरे को कुछ नहीं, इसको क्या बोलेंगे, कॉमनसालिज्म। पैरासाइटिज्म में क्या होगा, एक को फ़ायदा दूसरे को नुकसान, ये हुआ पैरासाइटिज्म। कैमोफ्लेज देख लेंगे, म्यूचुअलिज्म में दोनों को फ़ायदा, म्यूचुअलिज्म में दोनों को फ़ायदा, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन में दोनों को नुकसान, दोनों को नुकसान। आ कैमोफ्लेज बाद में देखेंगे, ठीक है। देखो इंटरेक्शन बिटवीन कॉमनसालिज्म देख रहे हैं, interaction between two species where in one species is benefit and the other is remain unaffected is known as commensalism. जैसे example barnacle attach to whale body and orchid growing on the branches of mango tree, ये दोनों एग्जाम्पल याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पैरासाइटिज्म क्या होता था, interaction between two species where in one species is positively affected, typically the smaller one, and other is negatively affected, typically the larger one, known as parasitism. जैसे liver fluke is a parasite living within the body of the host deriving nutrition from it, ठीक है। Here the parasite benefit from the host as it derive nutrition from it, while the host is affected negatively as the parasite reduce the host fitness causing the body get weak, ठीक है, याद रखेंगे। कैमोफ्लेज क्या होता है, it is the टैक्सिक टैक्टिक, मतलब टैक्टिक मतलब छुपना होता है, tactic take up by the prey to escape the predator, यानी प्रीडेटर से बचने के लिए, यानी शिकारी से बचने के लिए क्या कुछ टैक्टिक अपना अपनाते हैं, यानी टेक्निक अपनाते हैं क्या कि intrinsically organism are coloured to easily blend, यानी ब्लेंड में छुपना, अपने आप में वो कलर प्रोड्यूस करता है, जिससे क्या होता है, जैसे मान लो टिड्डा है, ग्रीन होता है, क्यों? क्योंकि वो ग्रास में पाया जाता है, तो जिस ग्रास में, जिस कलर का ग्रास में पाया जाएगा उसी कलर का अपने आप को बना लेगा। उससे क्या होगा, जो भी इंसेक्टवोरस इंसेक्टिवोरस जो भी बर्ड्स आएंगे इंसेक्ट को खाने के लिए, ठीक है, तो उसको लगेगा ये इंसेक्ट नहीं है, ये प्लांट ही है, तो वो क्या उसी कलर के कारण वो छिप छिप के बच जाएगा। बात समझे। म्यूचुअलिज्म में क्या होगा कि ऑब्लिगेटरी रिलेशनशिप होगा बिटवीन टू ऑर्गेनिज्म के ऑर्गेनिज्म के बीच, जिसमें क्या दोनों को फ़ायदा होगा। जैसे लाइक एन एग्जाम्पल है उसका Inter specific competition, inter specific competition. देखो इंटर मीन्स दो होता है और दो स्पेसीज के बीच बोलता है कि inter inter interaction between individual of two different species wherein both are negatively affected, मतलब दोनों को नुकसान होगा, is inter specific competition. Example, the competition between resistant fishes flamingos in South American lake are share food resources that are zooplanktons. यानी कि कहने का मतलब है कि वहाँ पे फ्लेमिंग, यहाँ पे क्या किसकी बात कर रहा है, साउथ अमेरिकन लेक की बात कर रहा है, वहाँ पे फ्लेमिंगो बर्ड्स आ रहा है और फिश आ रहा है, दोनों तो अलग अलग स्पेसीज हैं, लेकिन सेम जो दोनों खाता क्या है, जू प्लांकटन्स, तो दोनों का फूड सोर्स क्या है, सेम है, तो ये फूड के लिए क्या दोनों के बीच कंपटीशन हो रहा है, यही तो है इंटर स्पेसीज, समझ गए होंगे। देखिए with the help of suitable diagram describe the logistic population growth curve, ये सीबीएसई बोर्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये ग्राफ बना दिए हैं, देख लीजिएगा। अब लिखा है select the statement which explain best parasitism, ये सारा एग्जाम्पल देख लीजिएगा आप, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसी तरह से जो है हमारा जो है पूरा क्वेश्चन हो गया है। इसके बाद अगला चैप्टर का क्वेश्चन लेके आएंगे, और आपका कोई सजेशन है तो बताइएगा कमेंट में, ठीक है। Thank you.